जय गुरुदेव।
जय गुरुदेव।
संत फकीरों का पैगाम
बदलेगा धरती और इंसान।
जो अंडा मांस खाएगा
सीधे नरक में जाएगा।
जय गुरुदेव। पूर्ण पुरुष पूर्ण धनी, पूर्ण पुरुष दाता, करूं तुम्हारी वंदना, सुरत दृष्टि पसार।
अब आप समझो दुनिया किसने बनाया? उसी ने बनाया। ये सारी चीजें उसी की बनाई हुई हैं। वो जब आपको मिल जाएगा तो पापी पेट के लिए आपको गुनाह गलती करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर तो जो इच्छा की ही मन माही, और हर पता आपका दुर्लभ नहीं। जब प्रभु की कृपा हो जाती है, गुरु की दया हो जाती है, तब यानी समझो ये सारी चीजें आसान हो जाती हैं, सुलभ हो जाती हैं। मेहनत कम करो और फायदा ज्यादा ले लो। तो समझो कि अपना घर वहीं पर है और वहां से आए, यहाँ भटक गए। पिता तो बराबर याद करते रहते हैं, लेकिन पिता का हाथ आप छोड़ दिए, पिता की जो डोर है उस डोर को आपने छोड़ दिया। तो अब यह तो यहाँ बाजार लगा हुआ है, जैसे बाजार में अलग अलग दुकानें होती हैं, खिलौने की अलग, मिठाई की अलग, कपड़े की अलग, और सामानों की, सजावट के सामानों की अलग, झुंझुना, बाजा, साइकिल, आप समझो बहुत सारी चीजें बाजारों में रहती हैं। अब कोई बाप अगर अपने बेटे का हाथ पकड़ करके बाजार दिखाने के लिए जाए तो लड़के का यानी स्वभाव ऐसा होता है कि उसको जो चीज अच्छी लग जाती है उसको पाने के लिए हाथ बढ़ाता और भीड़ भाड़ में यानी समझो पिता का हाथ छूट गया तो बच्चा तो भटकता रहेगा, भटकता रहेगा, पिता भी उसके लिए बराबर तड़पता रहेगा, मेरा बेटा कहाँ चला गया, कहाँ चला गया, खोजता रहेगा समझो, और आप समझो बच्चा भी भटकता रहेगा। लेकिन अगर बेटे ने यानी समझो उंगली छोड़ा तब तो समझो भटका, और पिता ने अगर हाथ पकड़ लिया तो समझो बाजार भी दिखाता है, सामान भी दिलाता है और घर तक वापस भी पहुंचा देता है। तो प्रेमियों, आप अपने पिता का, जो आप हमारे सबके पिता हैं, उनका हाथ अंदर में आप पकड़ सकते हो, पकड़ा सकते हो, तो वो रास्ता आपके शरीर के अंदर में है। इसीलिए देवता तरसते रहते हैं, उनके अंदर ये रास्ता नहीं है कि जिससे पिता को हाथ पकड़ा सकें, पिता का दर्शन कर सकें, अपने घर अपने वतन पहुंच सकें। लेकिन आपके अंदर वो रास्ता है, तो वो मैं आज आपको बताऊंगा। देखो ये हमारे गुरु महाराज, ये जिनकी तस्वीर लगी हुई है, इन्होंने बहुत से लोगों को रास्ता बताया। ये वक्त के महापुरुष थे, वक्त के पूरे संत थे, सतगुरु जिसको कहते हैं ये वो थे। हमेशा देखो इस धरती पर महापुरुष आए, धर्म की स्थापना की, जैसे राम थे, कृष्ण थे, दुराचारियों का संहार किया, सज्जनों की रक्षा किया। जैसे देखो कबीर साहब आए, जैसे नानक जी आए, जैसे रामदास आए, अर्जुन जी आए, जैसे देखो दसों गुरु में कई नाम ऐसे हैं कि वो आए थे। आप ये समझो जैसे रतन राव जी आए, जैसे श्याम राव जी आए, जैसे आप देखो राधा स्वामी नाम का प्रचार जिन्होंने किया, यानी समझो राधा यानी सूरत और स्वामी उस मालिक को जोड़ने का रास्ता बताया, उसी का नाम यानी राधा स्वामी रखा। शिवराज जी महाराज हुए। हमारे गुरु महाराज के गुरु महाराज, जिनको भोलेलाल जी महाराज कहते हैं, वो आए। उनके यानी समझो गुरु विष्णुदयाल जी महाराज आए थे। ये हमारे गुरु महाराज है। और गुरु महाराज ने बहुत से लोगों को रास्ता दिया, रास्ता बताया, रास्ते पर चलाया और वहाँ का ऊपरी लोगों का जलवा दिखा भी दिया। जब ऊपर का जलवा साधक देखता है तब गुरु की पहचान कर पाता है। रानी इंदुमती कबीर साहब की शिष्या थी। कबीर साहब से नामदान लिया, साधना किया। अंदर में जब देखा सचखंड में कबीर साहब ही बैठ करके सब कुछ चला रहे हैं, तब बोली, आप हमको मृत्यु लोक में बता दिए होते मैं ही सब कुछ हूँ, तो मुझे इतनी मेहनत क्यों करनी पड़ती, मैं तो आपके चरणों में लिपट करके और आपको प्राप्त कर लेती, आपकी सेवा करके प्राप्त कर लेती। तब उन्होंने कहा देख, शरीर की सेवा हर कोई नहीं कर सकता है, शरीर की सेवा से यानी वो चीज नहीं मिल सकती है। तो ये भी बता दें प्रेमियों, जब ये जो आप नामदानी लोग हो, ये चीज आपको बता दें, जो सत्संग सुनते रहते हो आपको बता दें, आप समझोगे भी। देखो, जब काल भगवान जिनको कहा गया, उन्होंने सत्पुरुष से जीवों को मांगा था और इधर सृष्टि की रचना करने के लिए मसाला मांगा था, तो मसाला उनको दिया, रचना इधर की किया, किसके सहयोग से? ब्रह्म के सहयोग से। लेकिन जीवात्माएं नहीं थी तो यह रचना उनकी बेकार जाती, इसलिए उनसे मांगा, कहा जीवात्माओं को दीजिए अब इसके विस्तार के लिए। तब उन्होंने ये कहा था, देखो मसाला तो मैंने तुमको दे दिया है, तुम रचना करो इसी तरह का जैसा हमारा ये राज्य है, जैसे यहाँ की व्यवस्था है, लेकिन यानी उनको जीवों को जो उनको हम देंगे उनको निकालने का रास्ता हम रखेंगे और वहाँ जगाने के लिए, चेताने के लिए हम किसी न किसी को भेजेंगे। कितना भी तुम उनको भरवाने की कोशिश करोगे, कितना भी बंधन में डालने की कोशिश करोगे, लेकिन उनको हम भेजेंगे, संतों को, सदगुरु को भेजेंगे, वो निकाल करके लाएंगे। तब काल ने कहा फिर तो ये सब चले जाएंगे। तब उसने कहा कि हमको आप वरदान दीजिए, हमारे ऊपर एक दया और कीजिए, आने में तो रोक नहीं रहेगी, आप निकाल लेना, लेकिन जो जाएंगे मेरे मनुष्य शरीर में ही जाएंगे, मेरे मसाले द्वारा जो आप दे रहे हो, मैं जिससे रचना करवाऊंगा उसी शरीर में रहेंगे। क्योंकि मनुष्य शरीर में अगर संत ना आवे, वो न समझावे बतावे, तो कोई किसी की बात को सुनेगा नहीं, समझेगा नहीं। अभी विष्णु भगवान आकर के खड़े हो जाए, आप विश्वास नहीं करोगे कि ये विष्णु भगवान है। क्यों नहीं विश्वास करोगे? क्योंकि आप तो उनको कभी देखे नहीं हो। और आजकल जो विष्णु भगवान बन करके, कपड़ा पहन करके आदमी बन जाते हैं, बैठ जाते हैं, आप तो कहोगे नौटंकी कंपनी का ही आदमी होगा ये तो फिल्मी दुनिया का ही कलाकार होगा। तमाम ऐसी बुराइयां, मांस, शराब, बकरा बकरा, भैंसा, जो भी जानवर है सब पेट के अंदर रख लेते हैं। किसी भी तरह का नशा बाकी नहीं है जो न खाते पीते हो। राम बन करके बैठ गए, कृष्ण बन करके बैठ गए, विष्णु बनकर बैठ गए, शंकर बन करके बैठ गए, और फोटो उसी का खींच गया। और बस धार्मिक जनता भारत देश की उन्हीं को भगवान मान लेती है। भगवान तो नहीं हो गए, भगवान तो वो नहीं है। भगवान का जो भेद बताते हैं, भगवान से जो मिलाते हैं, भगवान रूप में समझो जो काम करते हैं, वो यानी जो उनकी ताकत होती है, जो उनका ज्ञान होता है, वो भगवान का हुआ करता है। आप ये समझो प्रेमियों, तो मनुष्य शरीर में ही जब कोई आता है, समझाता है, बताता है, तब लोगों को जल्दी विश्वास होता है। तो काल ने कहा मनुष्य शरीर में तो जाएंगे, रहेंगे मनुष्य शरीर में हमारे, तो हमारे नियम का पूरा पालन करेंगे। बोले कि हाँ, नियम का पालन करेंगे। कहा कि किसी भी जीव को अपने साथ नहीं लाएंगे, क्योंकि संत जब इस धरती पर रहते हैं तो उनका ऊपर आना जाना बराबर लगा रहता है, चाहे तो वो जीव को ले जा सकते हैं। कुछ अन्य समझो ऊपर के लोग के जीवों को अन्य दया कर देते हैं, ले भी जाते हैं, लेकिन बहुत कम। ज्यादातर स्वर्ग वैकुंठ के जीवों को, ब्रह्म पार ब्रह्मलोक के जीवों को नीचे उतार देते हैं, मनुष्य शरीर दिला देते हैं। फिर सदगुरु के नजदीक मनुष्य शरीर दिलाते हैं, जहाँ उस वक्त पर सदगुरु रहते हैं, और फिर उनके ऊपर ऐसी विहंगम दृष्टि डाल रहा करते हैं कि वो खींच करके उस वक्त के सदगुरु के पास पहुंच जाते हैं। शरीर छूट भी गया, गुरु महाराज जैसे हैं, अब उनका आना जाना त्रिकुटी तक लगा रहता है अपने प्रेमियों के संभाल के लिए। उस लोक के बीच के जो जीव हैं प्रार्थना करते हैं तो उनको यहाँ मृत्यु लोक में जन्म दिला देते हैं और चिन्हित कर देते हैं, चिन्हित कर देते हैं। समझो कि ये यानी समझो कि इनको भेजा गया है, तो उनको जो वक्त के सदगुरु होते हैं वो खींच लेते हैं, कोई ना कोई माध्यम बना देते हैं, किसी न किसी से कहलवा देते हैं और वो वहाँ तक पहुँच जाता है। तो आप ये समझो काल ने ये कहा था, काल ने ये कहा कि कोई किसी को वो अपने साथ लाएंगे नहीं, उनके द्वारा युक्ति करा करके और फिर उन्हीं के द्वारा मेहनत करा करके यहाँ आपके पास पहुँचाएंगे। एक वादा तो ये कराया था। दूसरा ये कहा कि जो जिसमें रहे उसी में मस्त रहे। देखो आप सुन करके जाते हो यहाँ से और जा करके फिर वही खेती में, गृहस्थी में, वही दुकान में, वही बच्चों में उसी मस्त हो जाते हो। मान सम्मान हानि समझो के चक्कर में उसी में मस्त हो जाते हो। याद भी बातें नहीं रहती हैं जो सत्संग की होती हैं, वो याद भी नहीं रहती हैं। सुमिरन ध्यान भजन भी करना बंद कर देते हो, सेवा करना भी बंद कर देते हो, जिससे कर्म करते हैं और कर्म को आप इकट्ठा करते चले जाते हो, इसीलिए तो परेशान रहते हो, क्योंकि कर्मों की सजा से कोई बचा नहीं। कर्म प्रधान यह देश है, कर्म की सजा सबको मिली। तो कहते हैं कि जो जिसमें रहे उसी में मस्त रहे। तो वरदान मांग लिया उनसे और कहा पिछले जन्म का याद किसी को न रहे, क्योंकि पिछले जन्म का जब याद रहेगा तब आप गलती नहीं करोगे, क्योंकि गलती करने की वजह से नरकों में मार पड़ी थी, गलती करने की वजह से कांटे सड़ाए गलाए गए थे, गलती करने से ही अन्य समझो कि अन्य आपको नरकों में डाला गया, 84 के चक्कर में डाला गया, कीड़ा मकोड़ा सांप गोजर बिच्छू के शरीर में डाला गया, तकलीफ आपको झेलना पड़ा, रोज मरना जीना पड़ा था गलती की वजह से ही। तब गलती नहीं करोगे। तो कहा ना, भूल और भ्रम का देश, पैदा होते ही पर्दा पड़ जाता है, माया का भ्रम का पर्दा पड़ जाता है। माँ के पेट में तो पुराने जन्म की बातें याद भी रहती हैं, लेकिन मृत्युलोक में आते समय ही, पैर धरती पर रखते समय ही ये सारी चीजें भूल जाती हैं। तो प्रेमियों अपने साथ ले नहीं जाते। तब उन्होंने कहा, इसी आधार पर कबीर साहब ने रानी इंदुमती से कहा था, कहा कि तुझको विश्वास न होता और तुझको यहाँ लाने में दिक्कत होती, इसलिए तुझको मैंने युक्ति बताया, उपाय बताया, यानी समझो रास्ता बताया और रास्ते पर चलाया, और यानी समझो ला करके ये जलवा मैंने तुझको फिर यहाँ दिखाया। बोल तेरी मदद किया कि नहीं किया? तब बोली, आपके मदद के बगैर तो एक कदम मैं आगे बढ़ ही नहीं सकती थी। जब मैं साधना नहीं कर पाई थी, साधना में तरक्की नहीं कर पाई थी, साधना मेरी नहीं पकी थी, सुमिरन नहीं पका था, ध्यान में कुछ दिखाई नहीं पड़ा था, भजन में सुनाई नहीं पड़ा था, तब भी आपने मेरी मदद किया, दया दे करके सत्संगों में बुलाया, बार बार बातों को याद दिलाया, बार बार आप कहते रहे, समझाते रहे, समझ में आ गया कि असली चीज क्या है। असली चीज तो भजन करना ही है, शब्द की कमाई ही करना है, शब्द को पकड़ना यही असला है। बाकी दुनिया की चीजें जिनको हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जो कर रहे हैं, ये सब नकली हैं। तो नकला कोई काम आने वाली चीज नहीं हुआ करती है। इसलिए हमारे समझ में आ गया, बराबर आप मेरे ऊपर तब भी दया किए। और जब ये जीवात्मा शरीर से निकली, जब जड़ शरीर को छोड़ा, चेतन में आई, तो वहाँ भी बराबर आप हर लोक में याद करते ही आप मेरी मदद के लिए तैयार खड़े रहे, मदद करते रहे। दरवाजा खुलता चला गया, कोई भी रुकावट कहीं भी किसी लोक के दरवाजे पर नहीं हुई और मैं आकर के यहाँ के यानी लोक में पहुँच गई। तो दया तो आपने खूब किया। इसीलिए कहा गया संतों की महिमा अनंत अनंत किया उपकार। वो जो उपकार करते हैं उनके उपकार का बदला चुकाया नहीं जा सकता है। आप ये समझो प्रेमियों, न तो आपके पास तन में शक्ति है, न आपके पास धन है, न आपके पास मनोबल है ऊंचा कि आप कुछ यानी गुरु के कर्जे को अदा कर सको। इसलिए आप ये समझो कि जो कुछ भी आपको मिला दान में मिल गया। जैसे दान में मेहनत नहीं करनी पड़ती है और कमाई के लिए मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन दान में कोई चीज़ फ्री मिल जाती है। ऐसे ही आपको बगैर मेहनत के नामदान मिल गया। आपको पहली बार आने से बहुत से लोगों को नामदान मिल गया सुनने से। और आप ये समझो कि अंदर में भी थोड़ी सी दया लेने पर, गुरु को याद करने पर, गुरु के बताए रास्ते पर चलने पर, यानी समझो ज्यादा मेहनत के बगैर भी यानी बड़ी उपलब्धि मिल जाएगी और मिल जाती है, दया कर देते हैं वो। तो आप ये समझो प्रेमियों, गुरु महाराज यानी पूरे संत थे और उन्होंने बहुत से लोगों को रास्ता बताया, रास्ते पर चलाया और मंजिल तक ले जा करके पहुंचा दिया। जाने से पहले मेरे लिए कहा गए थे तो मैं नामदान आपको दूंगा। गुरु का आदेश चाहे रैन में हो, चाहे बैंक में हो, चाहे सैन में हो, मानना चाहिए, क्योंकि गुरु ऐसे होते हैं जो त्रिकालदर्शी होते हैं। आगे क्या होने वाला है वो भी देखते हैं, इस समय क्या हो रहा है वो भी देखते हैं, पीछे जो हो गया वो भी देखते हैं। सेवा आदि का विधान इसीलिए बनाया जाता है कि जो कर्म शरीर से बुरे बन गए हों, धन कहीं बुरी जगह पर लग गया हो, मन कहीं बुरी जगह पर चला गया हो, तो तन से, मन से, धन से सेवा करने से वो कर्म कट जाते हैं। जो बुरे कर्म होते हैं वो कट जाते हैं। इसीलिए सेवा का विधान संत बना दिया करते हैं। तो संत त्रिकालदर्शी हुआ करते हैं। संत यानी समझो जो कुछ भी करते हैं वो यानी उसी हिसाब से करते हैं, उसी हिसाब से बताते हैं जिस हिसाब से उसका भला होने को होता है। इसीलिए तो भगत ने कहा था, यही विध हो नाथ हित मोरा, और करो सो कि दास मैं तोरा। तो जब दास हो जाता है, सेवक हो जाता है, तो जो हुक्म वो करता है उसका मालिक, उसका गुरु, उसका यानी वो समझो कि पालन करता है। आप ये समझो जो अपने को समर्पण कर देता है, किसी को भी समर्पण कर दे। जैसे आप ये समझो पहले के समय में दास को लोग खरीदते थे, पैसा दे करके आदमी को खरीद लिया, जीवन भर वो उन्हीं की सेवा करता था, जो वो खिलाता था वो खाता था, जहाँ रखता था, जहाँ रहता था, जो सेवा कराता था वो सेवा कराता था। ऐसे ही जब गुरु को समर्पण कर दिया जाता है, सारा देखो धन और मन ये सब किससे है? शरीर से है। जब शरीर को समर्पित कर दिया जाता है, उनके अधीन कर दिया जाता है, तो जो गुरु कहें करो तुम सोई, उसको करना चाहिए। प्रेमी गुरु के आदेश का पालन करना चाहिए। गुरु का आदेश जो होता है वो सबके लिए फायदेमंद होता है। जैसा मैंने आपको बताया कि वो त्रिकालदर्शी होते हैं और गुरु जो होते हैं उनका संबंध गुरु का और शिष्य का बाप और बेटे की तरह से ही होता है। उनसे ऊंचा होता है, बड़ा होता है माता पिता से। माता पिता जहाँ के साथी होते हैं, शरीर के साथी होते हैं। गुरु जो होते हैं शरीर के भी साथी होते हैं और आत्मा के भी साथी होते हैं, इसलिए दर्जा तो ऊंचा है। लेकिन उदाहरण के लिए ये समझाया जाता है कि जैसे बाप और बेटे का संबंध होता है, ऐसे गुरु और शिष्य का संबंध होता है। तो बेटे के लिए कोई भी बाप बुरा नहीं चाहता है, जो भी करता है, जो भी बताता है, जो भी करवाता है, अच्छा ही करता करवाता है। इसी तरह से गुरु का भी जो आदेश होता है शिष्य के लिए, वो समझो उसके भले के लिए ही होता है। अब आप ये समझो, किसी बच्चे को बुखार हो गया और बाप ने उसको जूल का, तुषांदा या नीम का गुड़ किलो जिसको कहते हो, नीम की छाल है, नीम की पत्ती है, अगर उसको पिला दिया उबाल करके, आप ये समझो पिला दिया, तो वो कड़वा तो लगेगा, कहेगा पिताजी ने हमको पिला दिया, पिताजी ने हमको तो कोई पिला दिया। वो समय पर शीशी पिता के हाथ में देखते ही भगता है, पिता से नहीं मिलना चाहता है, लेकिन मर्ज उससे दूर हो जाता है। पिता का प्रेम तो कम होता नहीं है, बच्चे का भी प्रेम कम नहीं होता है। जब वो बच्चे को फिर मिठाई दिखाता है, प्यार दिखाता है, आंखों में देखता है, तो बच्चा फिर बाप के पास पहुंच जाता है। ऐसे ही देखो प्रेमियों, बाप बेटे को भूलता नहीं, जानता है कि अज्ञान, बच्चे अज्ञान होते हैं, जानकारी नहीं होती। एक राजा था, तो राजा वो समझो कि बड़ा अहंकार होता था, अभिमान होता था, स्वाभिमान जिसको कहते होता था। तो उस समय पर मूछ रखते थे राजा लोग, और राजा ही नहीं प्रजा भी रखती थी, इज्जतदार आदमी उनको कहते थे मूछ वाले। मूछ का एक बाल निकाल करके गिरवी रख करके आदमी 1,50,000 रुपया कर्जा ले आता था। लोगों को विश्वास रहता था कि मूछ का बाल निकाल करके रख करके गया है, इज्जत रख करके गया है, बेइज्जत नहीं होगा, ये दे जाएगा। ऐसे ही राजा की मूछ कहा करती थी, कहते थे मूछें ऊपर करके रखेंगे, नीचे नहीं होने देंगे। तो लड़के ने, छोटा बच्चा था, खेला रहा था, प्यार कर रहा था राजा, उसने मूछ पकड़ लिया। और राजा के हाथ पर जब लड़के की मूछ पड़ी तो राजा को क्रोध आ गया, गुस्सा आ गया और बुलाया सिपाही को, ले जा इसको, पटक दे, मर जाइए। मूछ पकड़ लिया, इसकी ये हिम्मत हुई, मूछ पर हाथ फेरने की हिम्मत हो गई इसकी, अभी से हिम्मत इसकी मूछ पर हाथ फेरने की हो गई। तो मंत्री लोग बड़े होशियार हुआ करते थे, चतुर हुआ करते थे, हमेशा उनके साथ राजा के रहा करते थे कि कहीं राजा बहक न जाए, कि नुकसान कर दे, क्योंकि राजा ही एक तरह से भगवान हुआ करता था, पूरा पावर हुआ करता था। मरवा दे, कटवा दे, जो जिसको हुक्म दे दे, जो जिसका धन ले ले, जो जैसा चाहे कर लेता था। इसीलिए तो कहते थे राजतंत्र में क्या होता है, एक ही के हाथ में पावर चली जाती है, प्रजातंत्र में बंटवारा हो जाता है। तो ऐसे संगठनों में भी देखो कमेटियां बना दी गई कि देखो एक ही आदमी न कुछ कर पावे, उसी का न चले, काम में खराब हो जाए, तो कमेटी वालों से मिल करके बात करके और फिर यदि व्यवस्था को बनाई जाए, संगत को चलाया जाए। तो राजा का मंत्री भी वहीं पर था। कहा सरकार मेरी बात मान ली जाए, तो मंत्रियों की बात को राजा मानते थे, क्योंकि मंत्री स्वार्थी नहीं होते थे। कहते थे नमक खाते हैं तो नमक को आधा करेंगे। आजकल की तरह से मंत्री नहीं हुआ करते थे। उस समय के मंत्री अपने कर्तव्य का पालन करते थे। राजा जैसे राजधर्म का पालन करता था, ऐसे ही सेवक धर्म का पालन मंत्री लोग किया करते थे। तो मंत्री ने कहा सरकार मारा न जाए इसको, कहे दुश्मन है हमारा, हमारी मूछ पकड़ लिया है, क्यों नहीं मारा जाएगा? बोले सर सरकार समय दे दिया जाए, यह अबोध है, इसको ज्ञान नहीं है। ज्ञान कैसे नहीं है? मूछ पकड़ने का ज्ञान पैदा हो गया इसके अंदर, ज्ञान कैसे नहीं है? तो कहा सरकार अच्छा थोड़ा समय दे दिया जाए, 1 घंटे का समय दे दिया जाए। बोले ठीक है, 1 घंटे के बाद इसको ले जाना, पटक के मारना। तो मंत्री ने बुलवाया किसको? सपेरा को। सपेरा को बुलवाया और सांप लेकर के आ जाओ। सांप लेकर के आया सपेरा और कहा कि अब तुम सांप को कटेरे में से निकाल करके छोड़ दो। तो सांप को ऐसे हल्की थप्पी दे देते हैं जब, तो है उत्थान करता है इसे कि हमारे ऊपर हमला किया तो गुस्से में आ जाता है। सांप अगर दबे ना या सांप को कोई छेड़े ना तो काटता नहीं है, अपनी जान बचा के भगता है, लेकिन कोई भी छेड़ दिया तो हमला तेजी से करता है। तो ऐसे फट से ऐसे धीरे से मार करके फनता है और वो सपेरा बगल हो गया और सांप एकदम से ऐसे ऐसे निकला, ऐसे एकदम से ऐसे चला और बच्चा वहीं बैठा हुआ था। अब बच्चा दौड़ा सांप को पकड़ने के लिए, ऐसे देखा खिलौना टाइप का है ये, अच्छा बहुत बढ़िया मिल गया, इसको देखा नहीं कभी। उसको सांप को ऐसे पकड़ने के लिए दौड़ा। तब कहा कि मंत्री ने कहा राजा से कि साहब आपके तरफ सांप अगर आवे तो आप भगोगे? बोले हाँ। क्यों भगोगे? कहा भगेंगे कि काट न ले मर जाएं। तो कहा तो लड़का क्यों नहीं भगा? आपको ज्ञान है और क्या उसको अपनी जान प्यारी नहीं? आपको अपनी जान प्यारी है और बच्चे को जान प्यारी नहीं?
इसलिए वो अज्ञान है, उसको ये नहीं पता है सांप काट लेगा तो हम मर जाएंगे, ये अबोध है, अबोध है ये। ऐसे ही न जानकारी में समझो कि अज्ञानता रहती है, और जब जानकारी हो जाती है तो अज्ञानता खत्म हो जाती है। तो समझो कि गुरु जो कुछ भी कहते हैं, जो कुछ भी कहते हैं भले के लिए कहते हैं। अब वही चीज़ जो है उसको यानी समझो किसी को भले खराब लग जाए। तो मैं आपको ये बता रहा था कि गुरु हमेशा इस धरती पर रहते हैं और गुरु आदेश करते हैं किसी के लिए, उस वक्त पर उसको भले खराब लगे लेकिन वो उसके फायदे के लिए हुआ करता है। और फिर जब वो आदेश का पालन करता है तो समझो भाव बन जाता है, भक्ति आ जाती है। गुरु को हमेशा याद करके जब कोई काम करता है तो सफलता मिल जाती है। इसीलिए कहा गया गुरु माथे पर राखिए चलिए आज्ञा माए, कह कबीर दास का तीन लोक बने। तो गुरु महाराज हमारे समझो कि ये समर्थ गुरु थे, इन्होंने बहुत से लोगों का लोक भी बनाया, परलोक भी बनाया। बहुत से लोगों की गरीबी दूर हो गई, बीमारी दूर हो गई, समस्याएं जो थी, मर मुकदमेबाजी थी वो खत्म हो गई, तमाम बिगड़े काम लोगों के बन गए, रुपया पैसा में बरकत नहीं होती थी वो भी होने लग गई। आजकल ये चीज़ें ज़्यादा देखने को मिलती हैं। घर घर में बीमारी आज देखो लग रही है, लड़ाई झगड़ा कुछ कुछ होता रहता है, रुपया पैसा कमाते हैं बरकत नहीं मिलती है। एक दो अरे 10-20 इसमें हैं। और अगर आप कहो तो मैं बता दूंगा कि इनके घर में रोज झगड़ा होता है, रोज झगड़ा होता है, इनके घर में कोई ना कोई बीमार ही रहता है, बता सकता हूँ। तो ये समस्याएं यानी ये सब यानी सुलझती, कैसे सुलझती हैं? गुरु के द्वारा बताई गई युक्ति से। तो देखो प्रेमियों, आपके किसी के घर में अगर ऐसी कोई समस्याएं हों तो आप सबसे पहले जय गुरुदेव नाम की ध्वनि बोलना शुरू कर दो, बोलवाना शुरू कर दो, क्योंकि ये जय गुरुदेव नाम उस प्रभु परमात्मा का नाम जगाया हुआ नाम है। गुरु महाराज ने इस नाम को जगाया था। आप पुराने लोग इसमें बैठे हो, आपको बहुत बार बताया गया नाम कैसे जगाया जाता है। नए लोग जो आप हो, आपके लिए उज्जैन कोई बहुत दूर नहीं है। उज्जैन में सत्संग चलता रहता है, कार्यक्रम जब होता है उसमें बहुत सारी बातें बता दी जाती हैं। कम समय में आपको बहुत सारी बातों को यहाँ बताया नहीं जा सकता है, लेकिन मोटी बात आप ये समझो कि जैसे राम नाम में शक्ति त्रेता में थी, द्वापर में कृष्ण नाम में शक्ति थी, कलयुग में देखो सतराम नाम में शक्ति थी, वाहेगुरु में शक्ति थी, राधा स्वामी नाम में शक्ति थी, ऐसे इस समय पर जय गुरुदेव नाम में शक्ति ताकत है।
आप लोग जय गुरुदेव नाम की ध्वनि को बोल करके परिवार वालों को बुलवा करके तकलीफों में राहत पा सकते हो। देखो, आपको तो महामंत्र जिसको कहते हैं वो मिलेगा, मेतत कठिन कुंक भाल के जिसके लिए कहा गया महामंत्र तपत व्याल के, यानी ये जितने भी देवता, जितने भी ये ब्रह्मा विष्णु महेश हैं, सब उसी को याद करते रहते हैं। महामंत्र जिसको कहते हैं, शब्द वेदी यानी शब्द नाम जिसको कहते हैं, शब्द रूपी नाम को याद करते रहते हैं। अब इनके अंदर वो रास्ता नहीं है कि उससे आगे जा सकें जहाँ तक इनकी सीमा है, लेकिन आपके अंदर यानी वो रास्ता है। जैसे आप ये समझो, एक देश में यानी ये नियम रहता है कि दूसरे देश में नहीं जा सकते। कुछ देश ऐसे हैं कि जिनमें वीजा पासपोर्ट लेना पड़ता है और जब वीजा मिलता है तभी जा सकते हो। वो देश वाले आसानी से वीजा नहीं देते हैं। कुछ देश ऐसे हैं जहाँ आसानी से वीजा मिल जाता है। इसी तरह से समझो कि वहाँ भी है, तो वो ज़्यादा दूर नहीं जा सकते हैं, उनकी सीमा रहती है। लेकिन ये नाम यानी समझो जो शब्द वेदी नाम है, इसी को वो याद करते रहते हैं। तो आपको तो महामंत्र मिलेगा, आपको तो नामदान मिलेगा, और आप उसका जाप करोगे तो आपके शरीर को और आत्मा को आराम मिलेगा। लेकिन आपके जो परिवार के लोग हैं, जिनके लिए आप जाते हो, कमाई करते हो कि रोटी इनको मिलता रहे, जो परिवार की ये बच्चियां हैं आपकी सेवा करती हैं, ये जाके कमा करके लाएंगे, हमको भी जो रोटी खाने को मिलेगा। समझो बच्चे हैं, माता पिता हैं, जो आपको पाल पोस के बड़ा किए, इस लायक बनाए कि आप कुछ कमा खा सकते हो, आप कुछ अच्छा बुरा कर सकते हो। वो अगर न बनाए होते तो ये शरीर अन्य समझो कि कैसे संतुष्ट रहता, न खिलाए होते तो कैसे ये संतुष्ट शरीर रहता ये। तो समझो कि उनके लिए भी कुछ करना है। अब ये कोई जरूरी इस समय पर नहीं है कि एक जैसा विचार हो, एक जैसा खान पान हो, एक जैसा पहनावा हो, ऐसा तो बहुत कम परिवारों में देखने को मिलता है। तो अब मान लो कोई मांसाहारी है, शराबी है, आपकी बात को तो नहीं सुनेगा, क्योंकि उसकी बुद्धि जानवर का मांस खाते खाते उसी तरह की हो गई, खून में गर्मी आ गई उसके, उसका स्वभाव बदल गया। उसको जब आप यानी समझो कि ये बताओगे कि ये जय गुरुदेव नाम बोलो, इससे सुख मिलेगा, शांति मिलेगी, तो उसको तो ये कड़वी दवा लगेगी। जैसे बुखार वाले को आप ये जैसे कड़वी दवा मैंने बताया पिलाओगे तो वो तो कुल्ली कर देगा, कुल्ली कर देगा वो। ऐसे ही वो तो जल्दी नहीं मानेंगे, लेकिन जब जय गुरुदेव नाम की ध्वनि बोलने लग जाओगे, प्यार के साथ उनसे कहोगे थोड़ी देर ही बैठ जाओ, 2-4 मिनट ही बैठ जाओ, जब आप आदत डाल दोगे कि जय गुरुदेव नाम की ध्वनि जो बोलेगा उसी को ये जय गुरुदेव नाम ध्वनि का यानी बोल करके जो प्रसाद बनाया गया है, भोजन प्रसाद जो बनाया गया है उसको खिलाया जाएगा, तो वो भी बोल करके ही खाएंगे।
चाहे हंसी हंसी में बोल के खाएं, चाहे आपके प्यार में बच्चियों खाएं। जब प्यार से कहोगी अच्छा चलो एक ही बार जय गुरुदेव नाम बोल दो, और फिर तब रोटी डालती, सब्जी दाल रख दो और उसके बाद रोटी लिए खड़ी रहो, चलो एक ही बार बोल दो, तो बोलेगा ही, रोटी भूख के चक्कर में बोलेगा, जरूर बोलेगा। बच्चे ऐसे नहीं बोलेंगे, लेकिन जब ये नियम बना दो बच्चियों, जब भोजन बन जाएगा, जय गुरुदेव नाम की ध्वनि सब लोग बोल लेंगे तभी खाने को मिलेगा। तो जैसे कड़ाही में छुन्नमुन होने लगेगा, जैसे कुकर सीटी देगा, तैसे ही बच्चे दरी बिछाने लगेंगे, चटाई बिछाने लगेंगे। घर वालों को वो जो उस समय मौजूद रहेंगे बुला बुला करके बैठाएंगे, चलो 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 ध्वनि बोला जाए, ध्वनि बोला जाए। ये नहीं देखेंगे कि खाने का समय हो रहा है, कहेंगे ध्वनि का समय हो रहा है, चलो चलो चलो। मन में तो रहेगा खाने का समय हो रहा है, मिल जाएगा जल्दी ध्वनि बोल देंगे तो, लेकिन ये कहेंगे ध्वनि बोला जाए, तो ध्वनि बोलने की आदत बन जाएगी। जय गुरुदेव नाम ध्वनि बोलने की आदत बन जाएगी। और जब मुँह से निकलेगा तब समझो कि वो जो नाम जागृत नाम होगा वो मददगार हो जाएगा। का कोट कोट मुन जतन कराही, अंत नाम मुखावत नहीं। आखिरी वक्त पर देखो मरते समय नाम प्रभु का नहीं निकलता। अगर निकल जाए तो वो नाम है, जागृत नाम है, तो फौरन सुनवाई हो जाएगी। और वो अगर देख भी लेगा नाम बोलने वाले की तरफ, तो समझो यमदूत हट जाएंगे। यमदूतों की कीमत उनके सामने नहीं होती है कोई। यमदूत भी वहीं से जुड़े होते हैं, आप भी वहीं जुड़े हुए हो, ये देवी देवता सब वहीं से जुड़े हुए हैं। उसका तार जो है वो सबसे जुड़ा हुआ है। वो जब ये आपको देखेगा तो समझो कि ये जो यमदूत हैं यह भी इनको भी दिखाई पड़ेगा, वो ये हट जाएंगे। किसी न किसी रूप में जो नाम को जगाते हैं, बताते हैं, वो उनके सामने आकर खड़े हो जाते हैं मरने वाले के, तो भी वो यमदूत तो उनके सामने टिकते नहीं हैं, हट जाते हैं। कितने ऐसे उदाहरण आपको प्रेमियों के मिलेंगे कि जब डर लगा बच्चे को, जय गुरुदेव नाम बोला तो बाबा जी आकर खड़े हो गए, आंखों के सामने ऐसे दिखाई पड़ने लगे। सपने में भी जब बच्चे डरे, जय गुरुदेव नाम बोले उस समय पर, तो गुरु महाराज आकर ऐसे खड़े हो गए थे। और वो जो बाधा थी, वो जो भूत प्रेत थे, वो जो अन्य यमदूत थे, वो सब हट गए। तो ये जय गुरुदेव नाम में बहुत बड़ी शक्ति है, बहुत बड़ी ताकत है। जय गुरुदेव नाम को आप लोग बोलो, अपने परिवार वालों को बुलवाओ, हित मित्र रिश्तेदारों को भी, जिनको थोड़ा भी कष्ट है, थोड़ी भी तकलीफ है, चाहे बीमारी की हो, चाहे लड़ाई झगड़े की हो, चाहे रुपया पैसा की कमी हो, किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत, परेशानी, अशांति महसूस करते हो तो उनको भी बता दो।
जय गुरुदेव। Baba Umakant ji maharaj अपने ही प्रेमियों के सहयोग से संस्था द्वारा जनहित का कार्य करते हैं। किसी भी व्यक्ति, संस्था व सरकार से कोई भी चंदा, चुटकी व अनुदान नहीं लेते और किसी भी तरह का व्यापार भी नहीं करते। इसलिए आप श्रोताओं को बताया जा रहा है कि बाबा जी के नाम पर किसी भी प्रकार का धन मांगने वाले व व्यापार में प्रचार करने वाले लोगों से होशियार रहिएगा। आपसे यही कहना है कि सत्संग सुनो, समझो और अच्छा लगे तो मानो। आने वाली बीमारी तकलीफ़ों से बचने के लिए कुदरत व सरकारी नियम का पालन करो। आपके सुझाव के लिए व्हाट्सएप नंबर 9575600700। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।